नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज है क्लास नंबर ट्वेल्थ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं जिनकी परीक्षा सेशन 2021 और 22 के सेशन में होने वाली है, यानी कि सेमेस्टर और वार्षिक जो छात्र हैं वार्षिक में जिनकी परीक्षाएँ होने वाली हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि इस नई शिक्षा नीति लागू हुई है तो आप सभी की जो परीक्षाएँ होंगे वो सेमेस्टर के हिसाब से होंगी। हालांकि इसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा और उसमें डिटेल में बताऊंगा कि आप सभी की परीक्षाएँ किस बेस पे और कब कब होने वाली हैं, तो उसके लिए टेंशन मत लीजिए, वो जल्दी वीडियो आ जाएगी। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे जो भी आपके परीक्षा में यानी कि आने वाला जो एग्जाम है सेमेस्टर वार वार्षिक का, उसमें जो टॉप लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं या फिर पूछे जाने वाले हैं उनसे संबंधित या उसी तरह के और भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट भी हुए हैं और आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। अगर आप ये सारे क्वेश्चन ध्यान समझ के जाते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं, तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। कई क्वेश्चन आपको मिलेंगे ऐसे जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए भी बता दें, इस चैनल के माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी के सभी छात्रों के, चाहे वो बीए को, चाहे बीएससी को, चाहे बीकॉम को, सभी छात्रों के मॉडल क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे। बस थोड़ा आप लोगों को वेट करना होगा। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। जो बीए के जो छात्र हैं जिनका हिंदी सब्जेक्ट है वो ज़रूर वीडियो को देखें और ध्यान से समझें, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी को मालूम है बीए के जो छात्र उनका हिंदी तो कंपलसरी सब्जेक्ट है, हिंदी के विदाउट वो कोई यानी कि कर ही नहीं सकते बीए, क्योंकि हिंदी तो लेना ही पड़ेगा आप लोगों को। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे तुलसीदास जी से संबंधित जो टॉप लेवल के क्वेश्चन है। आप सभी को मालूम है कि बीए आप कर रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हो, चाहे सेकेंड ईयर के हो, चाहे थर्ड ईयर के हो बीए के, आप सभी को तुलसीदास जी के बारे में मालूम है। इनसे संबंधित एग्जाम में कम से कम, अ, छः से सात, यानी कि कुल मिला के ज़्यादा, अ, छः सात नंबर आठ नंबर के तो क्वेश्चन आते ही आते हैं। कभी छः आ जाते हैं, कभी पाँच नंबर का आ जाता है, कभी सात नंबर का आ जाता है, कभी आठ का भी आ जाता है। तो आप लोग ध्यान समझेंगे, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। पहला क्वेश्चन है इस वीडियो में जो कि ऑब्जेक्टिव बेस पे है, लिखा है तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था। तो आप सभी को इसी तरह के एग्जाम में ऑप्शन मिलेंगे। आप सभी को मालूम है कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे वो आप सभी के ओएमआर सीट पे आप सभी के एग्जाम होंगे, यानी एक सीट होगी जिसमें आप लोगों को, अ, जो सही रहेगा क्वेश्चन, एक ओएमआर सीट मिलेगी और एक क्वेश्चन पेपर लिखा होगा मिलेगा जिसमें क्वेश्चन रहेंगे और एक ओएमआर सीट मिलेगी। जो भी क्वेश्चन राइट होगा, ठीक है, वही क्वेश्चन आप उसी का आंसर आप लोगों को एक ओएमआर सीट मिलेगी। तो उसी ऑप्शन पे, यानी ए सही है बी सही है, तो उसी को आप लोगों को गोला करना होगा। हालांकि आप लोग सर्च कर लीजिए कि ओएमआर सीट कैसे भरे, तो आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी जिनको नहीं पता है। हालांकि हमारे छात्र, हमारे चैनल पे जो छात्र जुड़े काफ़ी ब्रिलियंट है, सभी को लगभग मालूम है, जिनको नहीं मालूम सर्च कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, बिना देरी को वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इसी तरह स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, तुलसीदास जी का जो जन्म है वो हुआ था 1532 में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, तुलसीदास जी के जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, बहुत सारे जो कवि हैं या फिर बहुत सारे जो लेखक हैं, ठीक है, वो इनका जन्म कहीं मानते हैं, कभी मानते हैं, यानी कि कई इनके कई सारे मतभेद हैं डेट के। कोई इनको 1532 मानता है, कोई 1634 मानता है, कोई इनका किसी मतलब कि सभी जो लेखक हैं उनका सभी सभी का अलग अलग मतभेद है। तो मेरे अकॉर्डिंग पंद्रह सौ बत्तीस में इनका जन्म हुआ था, जो कि मैंने गूगल पे भी सर्च किया था, तो वहाँ पर यही जानकारी आई विकीपीडिया में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि तुलसीदास काली काल का वाल्मीकि किसने कहा? यानी कि तुलसीदास जी को काल काल का वाल्मीकि किसने कहा? रहीम दास ने, कुंभन दास ने, नाभा दास ने, नंददास ने। तो कालिदास को कालिका काली काल का वाल्मीकि कहा है श्री नाभादास जी ने। इसने क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि रामचरितमानस का प्रथम कांड कौन सा है? लंका कांड, अरण्य कांड और बाल कांड, उत्तराखंड। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रामचरितमानस का जो प्रथम कांड है, आप सभी को मालूम ही होगा। किस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, फिलहाल मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बालकांड, यानी कि ऑप्शन नंबर सी पे क्लिक करिएगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं थोड़ा लेक्चर दे देता हूँ शुरू में, आप लोग ये मत सोचिएगा कि सर लेक्चर देते चले जाते हैं और क्वेश्चन पे नहीं आते, आधे घंटे तो लेक्चर देते हैं, आधे घंटे बाद कहीं क्वेश्चन स्टार्ट होता है। ठीक है, क्लास तो आप लोग मत, आपकी जानकारी के लिए हम बताते हैं, लेक्चर देते हैं, कोई हम ये नहीं कि आप लोगों के हित में ना हो। ठीक है, तो आप लोग समझ जाइएगा। अगला क्वेश्चन है कि बारहवें रामायण में कुल कितने छंद है? बारहवें रामायण है वो श्री तुलसीदास जी की एक रचना है, फिर आप कह सकते हैं उनकी जो एक कृति है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आ, क्वेश्चन के जो ऑप्शन है वो आपको मिल ही जा रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 59, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। डी नंबर पर हम क्लिक करेंगे। ओके, चलिए हम देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन है इस सीरीज में, यानी इस क्लास के सीरीज में। लिखा कि बेनी माधव ने तुलसीदास का जन्म कहाँ माना है? तो बेनी माधव जी ने जो तुलसीदास का जन्म है वो मांगा माना है राजापुर बांदा में, यानी बेनी माधव जी कहते हैं तुलसीदास जी का जो जन्म है वो राजापुर बांदा जिला में हुआ था। ओके, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, बेनी माधव के अनुसार, ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि सिया राम मैं सब जग जानी किस कवि का ध्येय वाक्य है? कबीर, तुलसी, सूरदास, जायसी। तो आप सभी को राइट आंसर मालूम हो गया होगा कि इस वीडियो में हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, श्री तुलसीदास जी के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। जो भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है जो आपको लगे इंपॉर्टेंट है वो आप लोग स्क्रीनशॉट बेशक ले लीजिए या फिर नोट डाउन भी कर सकते हैं वीडियो को पोस्ट करके। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि तुलसीदास को मुगल काल का सबसे महान व्यक्ति किसने कहा? मोनियर विलियम ने, या फिर स्मिथ ने, या ग्रियर्सन ने, या फिर गिलक्राइस्ट ने? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तुलसीदास जी को जो मुगल का सबसे महान व्यक्ति किसने कहा है वो कहा है स्मिथ ने। इसने क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर पे हम क्लिक करेंगे, ध्यान में रखिएगा स्मिथ ने कहा है। ओके, अगला क्वेश्चन है यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन है कि रामचरितमानस की भाषा कौन सी है? अवधी, ब्रज, संस्कृत, तमिल। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार रिपीट भी हो चुका है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में हर बार लगभग पूछे जाते हैं। ठीक है, कभी कभी चाहे छूट जाए, अदरवाइज सभी ईयर में यानी कि जब भी एग्जाम होते हैं सेमेस्टर या फिर वार्षिक वाले तो पूछे ही जाता है इस तरह क्वेश्चन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यानी आठ नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रामचरितमानस की भाषा कौन सी है, वो है अवधी। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम क्लिक करेंगे ए नंबर पे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन कौन सा देखते हैं।
लिखा है कि निम्न में से तुलसीदास के मित्र कौन थे? बीरबल, कबीर, रहीम, अकबर। तो टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है कि तुलसीदास जी के जो मित्र कौन थे, इसमें ऑप्शन मिल ही गए हैं तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रहीम जी, यानी Rahim Das ji. Okay, C number question हो जाएगा राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तुलसीदास का जन्म कहाँ माना? अभी आपने ऊपर पढ़ा कि मेधी सॉरी बेनी माधव जी ने तुलसीदास जी का जन्म कहाँ पर माना? तो वहाँ पर आपने क्वेश्चन का आंसर सेलेक्ट किया था राजापुर बांदा जिला, ठीक है। तो यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी की अकॉर्डिंग तुलसीदास जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन मिल जा रहे हैं मिथिला, नैमिषारण्य और सूकर खेत एटा, और डी नंबर है अवध। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद जी के अनुसार इनका जन्म हुआ था सूकर खेत में, यानी कि एटा में हुआ था। ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। सी नंबर पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। आप लोग भी क्लिक कर दीजिए, यानी कि टिक कर लीजिएगा, ठीक है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तुलसीदास की भक्ति, ठीक है, भावना कैसी है? भक्ति भाव है, साक्ष्य भाव है और दास्य भाव है, मधुर भाव है। तो जो तुलसीदास जी की जो भक्ति भावना है वो है, यानी क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दास्य भाव। ऑप्शन नंबर हम क्लिक करेंगे, राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, दास्य भाव। बहुत ही टॉप लेवल का ये भी क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन कौन सा है। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तुलसीदास को हिंदी का जातीय कवि किसने कहा? अमृतलाल नागर ने, बी नंबर नामवर सिंह ने, और सी नंबर रामविलास शर्मा ने, और डी नंबर है कबीरदास जी ने। तो तुलसीदास जी को हिंदी का जो जातीय कवि कहा है वो श्री रामविलास जी ने कहा है, यानी रामविलास शर्मा जी ने कहा है। इसलिए हम क्वेश्चन का राइट आंसर क्लिक करेंगे ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। टिक करिए आप लोग ऑप्शन नंबर सी पे, रामविलास शर्मा, ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जातीय कवि तुलसी वो रामविलास शर्मा ने कहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यानी कि ऑप्शन नंबर, सॉरी यहाँ पर मिस्टेकिंग हो गई, थोड़ा फिर से हम आ जाते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन के बाद हम आते हैं तेरह पे, ठीक है। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तुलसी के रामचरित मानस में, सॉरी यहाँ पर तुलसीदास जी रिस्पेक्ट के साथ हम बोलेंगे, तुलसीदास जी के रामचरित मानस में वक्ता के रूप में कितने घाट हैं? पाँच सात दो चार। तो तुलसीदास के रामचरित मानस में वक्ता के रूप में जो घाट की जो संख्या है वो तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चार पे क्लिक करेंगे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। वक्ता के रूप में घाटों की संख्या थी चार, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ओके, चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दोहावली की रचना कब हुई है? दोहावली की आप जानकारी के लिए भी बता दें कि जान जो दोहावली है वो श्री तुलसीदास जी की जो रचना है वो उसका ही नाम है दोहावली, या फिर आप कृत कह सकते हैं, रचना कह सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे सत्रह सौ सात, बारह सौ पचास, सोलह सौ तीस और सोलह सौ छब्बीस। तो दोहावली की जो रचना हुई थी उस सन का नाम है, उस सन का नाम है चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सोलह सौ छब्बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, डी पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है, डी पे, यानी कि दोहावली जो है उसकी जो रचना है वो हुई थी सोलह सौ छब्बीस में, ठीक है, सोलह सौ छब्बीस में।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जानकी मंगल क्या है? जानकी मंगल एक मुक्तक है, रूप काव्य रूपक काव्य है, प्रबंध है, काव्य है और गीत काव्य है। तो आपकी जानकारी के लिए भी हम बता दें, जानकी मंगल भी श्री तुलसीदास जी की ही रचना है। यानी कि अब इसमें कहा जा रहा है कि जो रचना है वो क्या है, मुक्तक काव्य है, रूपक है, प्रबंध काव्य, गीत काव्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रबंध काव्य। जानकी मंगल एक प्रबंध काव्य है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रबंध काव्य। हम क्लिक करेंगे सी पे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विनय पत्रिका की रचना कब हुई? तो ये विनय पत्रिका भी श्री तुलसीदास जी की ही रचना है। तो यानी कि सोलह नंबर की जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सोलह सौ इकतीस। विनय पत्रिका की जो रचना है, ठीक है ठीक है, विनय पत्रिका की जो रचना है वो सोलह सौ कितने में हुई थी? सोलह सौ आप लोग बताइए, इकतीस में हुई थी। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। तो जितने भी मैंने कृतियाँ है, फिर इनकी जो रचना भी मैंने आपको बताई है कि कौन सी रचना किस सन में हुई है, तो इनमें से एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एक दो क्वेश्चन आना ही आना है, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। ठीक है, चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी कि सत्रह नंबर क्वेश्चन कौन सा है? सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि रामचरितमानस की रचना कितने समय में हुई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट और जनरली और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, जो कि आपको एग्जाम में आ, आता तो है ही, आए या ना आए जनरली आपको याद होना ही चाहिए। ये कंपटीशन के एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है कभी कदार। तो रामचरितमानस की जो रचना है आपसे मिल जाएंगे, पंद्रह माह में हुई थी, दो वर्ष में हुई थी, ग्यारह माह में हुई थी। हालांकि हमारे बहुत से इस चैनल के जो छात्र हैं उनको मालूम ही होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो आप लोग को मालूम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बेशक आप लोग अपना कमेंट करिए कि कौन सा राइट आंसर होगा। तो रामचरितमानस की जो रचना के जो समय लगा था, यानी कि समय वो हुआ था, वो कितने में हुई थी? वो हुई थी दो वर्ष सात माह छब्बीस दिनों में रामचरितमानस की है वो रचना की गई थी या फिर हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, दो वर्ष सात माह छब्बीस दिन। अगला क्वेश्चन है, यानी कि अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि तुलसीदास की अंतिम रचना, यानी कि जो तुलसीदास जी थे उन्हें बहुत रचनाएं अपने जीवन में यानी कि लिखी हैं, फिर रची हैं। तो इनकी जो अंतिम रचना थी यानी कि लास्ट थी, ठीक है, वो कौन थी? ऑप्शन इसमें मिली जा रहे हैं पार्वती मंगल, जानकी मंगल, विनय पत्रिका और कवितावली। ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन भी बहुत ही टॉप लेवल का है। तो जो लास्ट यानी कि अंतिम रचना थी वो तुलसीदास जी की थी कवितावली, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, यानी कि तुलसीदास की अंतिम रचना जो है वो है कवितावली। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जानकी मंगल की रचना कब हुई, यानी कि जानकी मंगल की जो है, कृति है या रचना है तुलसीदास जी की, वो किस सन में उसकी रचना की गई थी श्री तुलसीदास जी के द्वारा? ऑप्शन मिली जा रहे सत्रह सौ से सत्रह सौ इकहत्तर, ठीक है, इकहत्तर में, अट्ठारह सौ में और सोलह सौ उनतीस से तीस में और बारह सौ में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सोलह सौ उनतीस से तीस के बीच में की गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी पे क्लिक करेंगे, राइट आंसर यही होगा। जानकी मंगल की जो रचना है वो सोलह सौ उनतीस और तीस के बीच में हुई थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा है कि विनय पत्रिका किसकी कृति है? रहीम दास जी की, तुलसीदास जी की, कृष्णदास जी की और नरोत्तम दास की। सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी को राइट आंसर मालूम ही होगा, आप कमेंट में बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन का राइट आंसर तुलसीदास हो जाएगा, यानी कि विनय पत्रिका की जो है वो श्री तुलसीदास जी की कृति या फिर रचना है। ओके, चलिए और भी क्वेश्चन हम इसमें बात कर लेते हैं, क्योंकि तुलसीदास जी से संबंधित बहुत ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हालांकि इनसे रिलेटेड कम से कम अस्सी से नब्बे क्वेश्चन के करीब बनते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैंने जो बात की है कितने क्वेश्चन की वो आपको लास्ट में मिल ही जाएगा, कितने क्वेश्चन मैंने बताए हैं। अगला क्वेश्चन है यानी कि इक्कीस नंबर लिखा है कि वैराग्य संदीपनी किस भाषा में लिखी गई है? छत्तीसगढ़ी, ब्रज भाषा, अवधी और कन्नड़। तो वैराग्य संदीपनी जो एक कृति है जो कि श्री ए, हमारे तुलसीदास जी की है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ब्रज भाषा। वैराग्य संदीपनी की जो भाषा है वैराग्य संदीपनी की वो है ब्रज भाषा। हालांकि आपकी जानकारी के लिए हम बता दें हमारा भी नाम संदीप है, तो थोड़ा सा मैच मैच कर रहा है, ठीक है, <laughs> कोई बात नहीं। वैराग्य संदीपनी, ठीक है, ब्रज भाषा। अगला क्वेश्चन है कि यानी कि बाईस नंबर क्वेश्चन है कि कवितावली में कितने कांड हैं? आठ, पंद्रह, पाँच, सात। ये भी बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, तो आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कवितावली में जो कितने कांड है उनकी जो संख्या है वो ऑप्शन नंबर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सात, यानी कि डी नंबर पे क्लिक करेंगे। ठीक है, कवितावली में कितने कांड है उनकी जो संख्या है वो हो जाएगी सात नंबर, यानी कि right answer D number. Okay, next question है कि गीतावली किसकी कृति है? आप सभी को सिंपल सा क्वेश्चन है और सिंपल सा आंसर भी है। तो जो गीतावली है वो श्री तुलसीदास जी की रचना है, इसलिए हम क्लिक कर देंगे ऑप्शन नंबर किस पे, बी पे, गीतावली श्री तुलसीदास। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि चौबीस नंबर लिखा है कि विनय पत्रिका किस भाषा में रचित है? अवधी, भोजपुरी, ब्रजभाषा, मगही। तो विनय पत्रिका की जो भाषा है, जो विनय पत्रिका रचना है उसकी जो भाषा है वो है ब्रज भाषा, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तुलसीदास जी की रचित विनय पत्रिका जो रचना है या फिर कृति है वो ब्रज भाषा में रची गई है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यानी कि पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि तुलसी की दृष्टि के पिता का क्या नाम था? देवदत्त, आत्माराम दुबे, सखा राम दुबे, इनमें से कोई नहीं। तो तुलसीदास जी के जो पिताजी थे उनका नाम था आत्माराम दुबे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी पे हम क्लिक कर देंगे। तुलसीदास जी के जो पिताजी थे उनका नाम था आत्माराम दुबे, इस पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस मैंने 25 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे तुलसीदास जी से संबंधित, जो कि बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन है। आप लोग इन्हें रट लीजिए और समझ लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा। आपको इन 25 क्वेश्चनों में 3-4 क्वेश्चन तो 100% आपके एग्जाम में आना ही आना है, ठीक है। इनसे संबंधित और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन जब मैं पूरी इनकी सम, इन, इनके जितने भी टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, यानी कि इनसे संबंधित पूरे 50 क्वेश्चन आने वाले दिनों में मैं वो वीडियो बनाऊंगा, पूरे 50 क्वेश्चन बताऊंगा और सभी के आंसर बताऊंगा, तो वो लोग वीडियो आप जरूर देखिएगा। लेकिन अभी के लिए इतने ही क्वेश्चन हैं जो कि टॉप लेवल के, अभी रटिए, याद करिए। अब फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर बहुत सारी अपडेट मिलेंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।